हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे channel real health care में। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि High Cholesterol कैसे आपके Sexual Life पर इफ़ेक्ट डालता है, कैसे आपके इरेक्शन में प्रॉब्लम करता है। तो इस पर हम लोग detail में बात करेंगे, तो video को last तक जरूर देखिएगा ताकि आपसे कोई भी detail मिस ना हो। अगर आपने हमारा previous video नहीं देखा है जिसमें मैंने बताया है कि पॉर्न वीडियो में दिखाया गया स्क्वाटिंग क्या होता है, कब होता है, कैसे करते हैं, इससे गर्ल्स को क्या फ़ायदा होता है। अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके फुल वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए es video को स्टार्ट करते हैं। High Cholesterol कैसे आपके Sexual Life पर इफ़ेक्ट डालता है, कैसे ये इरेक्टाइल डिसफंक्शन का कारण बनता है। High Cholesterol इरेक्टाइल डिसफंक्शन का शुरुआती सिम्टम्स है। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई है तो ये आपके परफॉर्मेंस के साथ साथ आपके लिबिडो एंड डिज़ायर को भी लो करता है। तो अब बात करते हैं कैसे high cholesterol and erectile dysfunction एक दूसरे से जुड़े हैं। कोलेस्ट्रॉल ब्लड स्ट्रीम में वैक्स की तरह फैटी सब्सटेंस या पदार्थ होता है। हमारे बॉडी में दो तरह के कोलेस्ट्रॉल होते हैं, गुड कोलेस्ट्रॉल जिसको एचडीएल कहा जाता है और दूसरा बैड कोलेस्ट्रॉल जिसको एलडीएल कहा जाता है। अगर आपके ब्लड स्ट्रीम में बहुत ज़्यादा एलडीएल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है तो आर्टरीज ब्लॉक होनी स्टार्ट हो जाती है, उनमें अच्छी तरह से ब्लड फ्लो नहीं हो पाता है और इसी कंडीशन की वजह से लिंग में प्रॉपर ब्लड फ्लो नहीं हो पाता है और आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम होने लगती है। अगर आपके ब्लड स्ट्रीम में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में एलडीएल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लगता है तो आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाती है। High Cholesterol आपके बॉडी में इफ़ेक्ट डालता है जिससे आपकी बॉडी ब्लड स्ट्रीम में प्रॉपर तरीके से नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज नहीं कर पाती है, जिससे इरेक्शन मिलने में या इरेक्शन को मेंटेन करने में प्रॉब्लम होती है। एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, आप जो सेक्सुअल टैबलेट लेते हैं वियाग्रा या tadalafil, उसमें भी नाइट्रिक ऑक्साइड होता है जिससे आपको हार्ड इरेक्शन मिलता है। नाइट्रिक ऑक्साइड आपके लिंग के टिश्यू को रिलैक्स करता है और ब्लड फ्लो को इंक्रीज करता है जिससे इरेक्शन बना रहता है। इसमें एक और सवाल आता है कि क्या High Cholesterol Testosterone प्रोडक्शन को लो करता है? तो इसका जवाब है हाँ, High Cholesterol Testosterone के प्रोडक्शन को लो करता है। Testosterone सेक्स हार्मोन होता है जो पुरुषों के सेक्स ड्राइव को हाई करता है, लिबिडो डिज़ायर को बढ़ाता है और लिंग को erect करने में या इरेक्शन को मेंटेन करने के लिए ज़रूरी होता है। टेस्टिकल्स बॉडी के लिए Testosterone प्रोड्यूस करता है और High Cholesterol ब्लड फ्लो नहीं होने देता है टेस्टिकल्स में, जिससे टेस्टिकल्स Testosterone hormone नहीं बना पाता है जो आगे जाकर इरेक्टाइल डिसफंक्शन का कारण बनता है। इसलिए High Cholesterol को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है ताकि आपकी Sexual Life हेल्दी रहे, आप सेक्स का पूरा मज़ा ले सके।
कौन कौन से फूड है जो कोलेस्ट्रॉल को मेंटेन रखते हैं और कौन कौन से फूड या डाइट है जिससे कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम होती है। इस टॉपिक पर वीडियो आएगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। तो होपफुली आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी अच्छे अच्छे कंटेंट बनाने का। और हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस करके ऑल को सिलेक्ट करें ताकि हमारे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, मैं उसके आंसर ज़रूर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.